Trinidad T ten dream eleven team, S P K versus S L S dream eleven match prediction, Trinidad T ten blast match prediction. तो दोस्तों Trinidad T ten tournament का एक और मुकाबला S P K versus S L S के बीच में एक बार फिर से ब्रायन लारा स्टेडियम त्रिनिदाद के विकेट पर खेला जाएगा। और इस विकेट पर देखा जाए दो लास्ट के तीन मैच हुए हैं, तीनों मैचेस के अंदर दोस्तों जो सौ प्लस रन है दोस्तों वो बने हैं। यानी लगभग देखा जाए तो हर मैच के अंदर जो बल्लेबाज है उनको काफ़ी अच्छा सपोर्ट है वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बाकी दोस्तों मैच से पहले अगर पिच के बारे में कोई भी अपडेट आती है तो वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं एस एल एस से। आप भी दोस्तों वीडियो को लाइक से स्टार्ट कर देना, क्योंकि आपका जो लाइक होता है वो हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। एस एल एस की टीम ने तीन मुकाबले खेले हैं और तीनों के तीनों मुकाबले दोस्तों हार कर आए हैं। टीम की ओर से टी वेबस्टर टीम के लिए लगातार ओपन कर रहे हैं और टीम को स्टार्ट भी अच्छा दिया। पहले मैच में दस, फिर उसके बाद चौंसठ और लास्ट मैच में चौवन रन बनाए। बैटिंग के अलावा बॉलिंग में दोस्तों ये सिर्फ एक पार्ट टाइम गेंदबाज है। बॉलिंग में पहले मैच में दो ओवर कंप्लीट डाले थे, एक विकेट मिला। दूसरे मैच में बॉलिंग में एक ओवर डाला, विकेट नहीं मिला। लास्ट मैच में इन्होंने बॉलिंग नहीं की। तो बैटिंग के तौर पर दोस्तों एक बेस्ट पिक है, लेकिन बॉलिंग से दोस्तों इनसे ज़्यादा उम्मीदें नहीं रहेगी। निकोल्स है दोस्तों जिन्होंने पहले मैच में शानदार प्रदर्शन किया था, तिरपन रन बनाए, लेकिन उसके बाद लास्ट के दोनों मैचेस के अंदर दोस्तों पूरी तरह से फ्लॉप रहे हैं। किरण पोलार्ड जो वन डाउन खेल रहे हैं, ज़बरदस्त ऑलराउंडर प्लेयर हैं। प्रदर्शन देखोगे पहले मैच में आठ, लास्ट मैच में सत्ताईस बनाए। बॉलिंग में पहले मैच में एक ओवर दस रन एक विकेट था, लास्ट मैच में दो ओवर इक्कीस रन इनको विकेट नहीं मिला। इनके बाद इवार्ड निकोलसन है, शुरू के दो मैच में फ्लॉप हुए थे, लेकिन लास्ट मैच में कमाल की वापसी की और दोस्तों बयालीस रनों की अटैकिंग पारी खेली। हर मैच में दोस्तों नंबर चार पर इन्होंने बल्लेबाजी की है। इनके बाद डैनियल विलियम्स हैं, अब तक दोस्तों तीन मैच खेले हैं, तीनों ही मैच में पाँच का आंकड़ा भी नहीं छू पाए। रिसाद हैरिस हैं, एक मैच में तेईस रन नाबाद बनाए थे, बाकी इनको बैटिंग करने का मौका नहीं मिला। बॉलिंग में दोस्तों दो ओवर ये कंप्लीट डाल रहे हैं। शुरू के दो मैच में इनको कोई विकेट नहीं मिला था, लास्ट मैच में इन्होंने दो ओवर में अट्ठाईस रन खर्च करके दोस्तों एक विकेट निकाला। इनके बाद दोस्तों केशवन ढिल्लो हैं, अभी तक इनको परफॉर्म करने का मौका नहीं मिला। शिवा शंकर एवरेज परफॉर्मर गेंदबाज हैं, एक मैच में दोस्तों इन्होंने एक विकेट निकाला था, बाकी के दो मैच में इनको कोई विकेट नहीं मिला। जस्टिन जागेसर हैं, अभी तक कोई खासा इनका योगदान नहीं रहा है। वसंत सिंह है दोस्तों, पहले मैच में दो ओवर में सोलह रन खर्च करके एक विकेट निकाला था। लास्ट जो मैच था दोस्तों उसमें इन्होंने एक पॉइंट तीन ओवर बॉलिंग की, अठारह रन खर्च की, कोई विकेट नहीं मिला।
एरिक गार्सिया दोस्तों लास्ट मैच में पहली बार खेलने का मौका मिला, एक और बॉलिंग की, तेईस रन खर्च के विकेट नहीं मिला। ओवरऑल दोस्तों क्लब में इनका जो रिकॉर्ड है वो अच्छा रहा है दोस्तों, कई बार अच्छे विकेट निकाले हुए हैं, तो कभी भी दोस्तों अच्छे विकेट निकाल सकते हैं। बेंचेस के प्लेयर को लेकर अगर कोई चेंज ये करेंगे तो उसकी अपडेट है वो मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। और दोस्तों टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दो इंपॉर्टेंट लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अभी दोस्तों हम बात करते हैं एस पी के के बारे में, जो कि दोस्तों मजबूत टीम है। पहला मुकाबला चार विकेट से विन किया, दूसरा मुकाबला छः विकेट से विन किया। इवन लेविस जो कि एक अटैकिंग बल्लेबाज हैं, पहले मैच में उनतीस और लास्ट मैच में दोस्तों चौवन रन बनाए। इनके बाद आदरिन अली विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, पहले मैच में नंबर चार पर खेले थे, सोलह बनाए। लास्ट मैच में टीम ने इनसे ओपन करवाया, बारह रन बनाए। मारक दयाल है दोस्तों जो कि लगातार वन डाउन खेल रहे हैं, पहले मैच में तो खाता नहीं खोला था, लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने उनतीस रन बनाए। बॉलिंग में भी दो ओवर कंप्लीट डाल रहे हैं, पहले मैच में दो विकेट थे, लास्ट मैच में दोस्तों दो ओवर में इक्कीस रन खर्च किए, इनको विकेट नहीं मिला। इनके बाद किर्तान कालीचरण नंबर चार और पाँच पर खेल रहे हैं, पहले मैच में इक्कीस, लास्ट मैच में आठ रन बनाए थे। इंटरनेशनल अंडर नाइनटीन के प्लेयर हैं। माबेकी जोसेफ पहले मैच में ओपन किया, एक रन पर आउट हुए, लास्ट मैच में नंबर पाँच पर आए थे, पाँच रन पे नाबाद रहे। ये भी दोस्तों अंडर नाइनटीन के अंदर पार्टिसिपेट कर चुके हैं। विकास मोहन नंबर छः पे बैटिंग कर रहे हैं, पहले मैच में अठारह नाबाद, लास्ट मैच में जीरो रन पे नाबाद रहे थे। जैरोन एल्फ्रेड है, बैटिंग में अभी तक कोई खासा योगदान नहीं रहा। बॉलिंग में दोस्तों दो मैच में एक एक ओवर बॉलिंग की है। पहले मैच में इनको एक विकेट मिल गया था, लेकिन लास्ट मैच में एक ओवर में चौदह रन खर्च किए, कोई विकेट नहीं मिला। इनके बाद इमरान खान जो कि टीम के कैप्टन है, दो ओवर कंप्लीट डाल रहे हैं। पहले मैच में दो ओवर ग्यारह run zero wicket, last match में दो ओवर में बाईस रन, कोई विकेट इनको नहीं मिला। सी पी एल में भी दोस्तों ये पार्टिसिपेट कर चुके हैं, अच्छा अनुभव इनके पास है, कभी भी आपके लिए गेम चेंजर प्लेयर बन सकते हैं। उत्तम मोहम्मद है, दो ओवर कंप्लीट डाल रहे हैं, लेकिन दोनों मैच में सिर्फ अभी तक मार पड़ी है, कोई विकेट इनको नहीं मिला है। मोलोन है दोस्तों, पहले मैच में एक ओवर आठ रन एक विकेट और लास्ट मैच में भी एक दो ओवर आठ रन एक विकेट, यानी दोस्तों कुल मिला के काफ़ी अच्छी इन्होंने बॉलिंग की है। स्टेफन रामदयाल है दोस्तों, पहले मैच में दो विकेट इनको मिले थे, लेकिन लास्ट मैच में एक ओवर में ग्यारह रन खर्च किए, कोई विकेट नहीं मिला। बेंच के प्लेयर को लेकर अगर कोई चेंज होगा तो उसकी अपडेट है वो मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में, और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो लिंक दोस्तों आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। अभी दोस्तों हम बात करते हैं डेमो टीम के बारे में। तो विकेट कीपिंग में आदरिन शहजाद अली को मैं ट्राई करूंगा, जो कि सेफ और अच्छा ऑप्शन है। डैनियल विलियम को दोस्तों ज़्यादा परफॉर्म का मौका नहीं मिलता। बैटिंग डिपार्टमेंट में निकोल्स हैं, यहाँ से टी वेबस्टर, इवार्ट निकोल्सन और इवन लेविस को मैं ट्राई करके चल रहा हूँ। नीचे के ऑप्शन में देखा जाए दोस्तों तो कोई खास अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा।
ऑलराउंडर सेक्शन में मार्क दयाल, किरण पोलार्ड और इमरान खान को ट्राई कर रहा हूं। आप चाहें तो दोस्तों जैरोन एल्फ्रेड के साथ जा सकते हैं, लेकिन दोस्तों इमरान खान है जो टीम के कैप्टन भी हैं और सी पी एल में भी दोस्तों ये खेल चुके हैं, तो अनुभवी प्लेयर हैं, तो मैं इन्हीं को अपनी टीम में ट्राई करके चलने वाला हूँ। बाकी दोस्तों शिवा शंकर है, कोई रिस्की ग्रैंड लीग में आप मौका दे सकते हैं। बॉलिंग डिपार्टमेंट में रिचार्ड हैरिस हैं, अखिल मोलन और स्टेफन रामदिल को मैं ट्राई करके चल रहा हूँ। वसंत सिंह और विकास मोहन है दोस्तों, इनको आप ग्रैंड लीग में मौका देना चाहिए तो दे सकते हैं, बाकी कोई खास अच्छी पिक नहीं रहेगी। तो अभी के लिए दोस्तों ये जो आप स्क्रीन पर टीम देख रहे हैं, ये दोस्तों हमारी एक डेमो टीम रहने वाली है। जो हमारी फाइनल टीम होगी दोस्तों वो पूरी तरह से टॉस पे डिपेंड रहेगी और टॉस के बाद टीम में जो भी चेंजेस वगैरह होंगे उसकी जो अपडेट है दोस्तों वो मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो लिंक है दोस्तों, वो मैंने वीडियो के नीचे मेंशन किए हैं, जहां से आप क्लिक करके सीधा हमारे साथ टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। बात कैप्टन वाइस कैप्टन की करें उससे पहले दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है और वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो भाई की मेहनत के लिए, भाई को मोटिवेट करने के लिए वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन में टी वेबस्टर, एवन लेविस और किरण पोलार्ड, तीनों के तीनों ऑप्शन दोस्तों स्मॉल लीग में हमारे लिए बेस्ट पिक है। स्मॉल लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की। ग्रैंड लीग में देखा जाए दोस्तों तो ग्रैंड लीग में आपके पास मार्क दयाल का अच्छा ऑप्शन रहने वाला है। इनके अलावा दोस्तों कोई खास अच्छी पिक नहीं है जिनको आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। बाकी मेरी फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन और अपडेटेड टीम आपको टेलीग्राम के अंदर मिल जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you friends, all the best.